इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री दिगंबर jain muni संघ प्रबंध समिति रजिस्टर्ड, पार्श्वनाथ भवन, नाटाड़ियों का रास्ता, जयपुर थ्री, राजस्थान।
नाता जोड़ लिया प्रभु से, नाता जोड़ लिया। क्यों जोड़ लिया? क्योंकि मिलता है सच्चा सुख केवल भगवान तुम्हारे चरणों में। वीतराग भगवान की छवि देखने से जीवन में वीतरागता आती है, शांति आती है। अशांत लोगों को देखने से अशांति पैदा हो जाती है। अशांत माहौल में रहने पर अशांति पैदा हो जाती है और शांत माहौल में रहें तो हृदय में शांति आती है। भगवान की शांत मुद्रा देखने से जीवन में शांति आती है। एक बात काफी गंभीर है कि जीवों के आश्रय बंध तो हैं और उनके उदय आदि भी होते रहते हैं। तो इसमें पूछा गया है, क्या कैसे भी कारण से कैसी भी स्थिति में कर्मों के उदय होते हैं? तो कहेंगे नहीं। कर्मों के उदय आदि के लिए द्रव्य, क्षेत्र, काल, भाव और उनके विपाक की योग्यता ये बहुत जरूरी होती है। अगर आप श्रेष्ठतम स्थान में बैठे हैं तो उस वक्त आपका असाता वगैरह भी कुछ नहीं कर पाएंगे। श्रेष्ठतम भावनाओं से संपन्न व्यक्तित्व के सानिध्य में बैठे हैं तो उस समय आप असासा आदि से बहुत प्रभावित नहीं हो पाएंगे। बहुत शांत वीतरागी चरणों में बैठे हैं, उस समय आप क्रोध आदि से बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं हो पाएंगे। लेकिन अगर उनके लिए वैसा द्रव्य ना मिले, वैसा क्षेत्र ना मिले, वैसा काल ना मिले, तो वो कर्म एक तरह से उदय में आकर के चुपचाप झड़ते चले जाते हैं। और अगर उनको तदनुकूल मिल जाए द्रव्य क्षेत्र काल भाव, तो उदय आकर के खूब उद्दंडता उद्धतता पेश कर सकते हैं और नया आश्रयबंध कर सकते हैं। तो जो ज्ञानी पुरुष वीतरागी देवशास्त्र गुरु के सानिध्य में रहते हैं, वो संसार संबंधी कसायों की आग से बचे हुए हैं, वासनाओं की भट्टी से बचे हुए हैं, और इसलिए इस जिन शासन का निरंतर अनुसरण करना चाहिए। वीतरागी संत पुरुष के सानिध्य में सहज रूप से संतता आती है। क्या मिलता है जी सत्पुरुषों से? उनकी वाणी, उनकी मुद्रा और उनके और क्या है जी? सत्पुरुषों की वाणी उपदेश देती है, उनकी मुद्रा प्रभावित करती है, मुद्रा से उपदेश मिलता है। और हम्म, स्मरण करेंगे उससे भी लाभ होता है, सदगति होती है। लेकिन उनकी वाणी से लाभ होता है, वाणी ना हो तो मुद्रा। अहो सत्पुरुष के वचन, मुद्रा और वो तो ठीक है कि अगर महापुरुषों का स्मरण किया जाए, वाणी सुनी जाए, स्पर्श किया जाए और दृष्टि पड़ जाए तो भी जीवन बदल जाता है। आज के वास्तुशास्त्री कहेंगे कि ब्रह्म स्थान में वेदी है, बराबर नहीं है, इसको पीछे लेके जाओ, ऐसा करो। लेकिन अगर हम उसी की अपेक्षा से कल्पना करें तो किसी भी स्थान में हो, लेकिन वो समवसरण की रचना का प्रतीक है। चार दिशा में मुंह रहते हैं कहीं कहीं, और कहीं कहीं सिर्फ एक ही दिशा में मुंह करके बना देते हैं। भगवान की जो चार दिशा में मुंह रहते हैं, वह चारों दिशाओं में एक जैसी सुंदर आकृति दिखती है उनकी। ऐसा नहीं होगा कि एक मूर्ति हो और उसमें चार मुंह हो, चार चेहरे हो, एक मूर्ति हो और उसमें सात चेहरे हो, ऐसा नहीं होगा। मूर्ति तो एक रहेगी तो चेहरा भी एक ही रहेगा, क्योंकि उनका हुंडक संस्थान है, टेढ़ा मेढ़ा ऐसा आकार नहीं होता है। एक आदमी है, एक सम चतुर्थ संस्थान वाला एक ही मुद्रा में शोभा देता है। तो चार दिशा में रहेंगे तो चारों दिशाओं में भी वो एकदम साफ सुथरे सुंदर दिखेंगे। समोषण में प्रभु चारों दिशाओं में मुख मुद्रा करके विराजते। शास्त्र कहते हैं कि उनकी असली जो मूल मुद्रा है वह तो पूरब दिशा में मुंह करके विराजमान है, लेकिन उस समय का उनका वैभव, उस समय की उनकी विक्रिया, उस समय उनका वह महात्म्य कि समोषण में चारों दिशाओं में मुंह करके दिखते हैं, ताकि सब तरह के जीव संतुष्ट रहें। अभी आप देखो इस सभा में अब अगर हम एक की तरफ देखते हैं तो दूसरे को ऐसे लगता है महाराज जी उनको ही देखते हैं, उनको ही देख करके प्रवचन करते हैं। हैं? ये बहुत होता है झंझट। और महाराज जी तो बस, और कभी कभी ना इस पर बहुत बखेड़ा खड़ा हो जाता है। तो किसी की तरफ देखना भी इच्छा का प्रतीक है, राग का प्रतीक है, और वो परम वीतरागी है। अब ऐसे में भी सब जीव संतुष्ट रहें, हमको तो देख ही नहीं रहे, हम क्यों बैठे, हमें वो कुछ बोलना ही नहीं चाहते हैं तो हम क्यों बैठे? तो ऐसा समोषण में नहीं होता है। ऐसी दिव्य आभा, दिव्य प्रभा प्रभु की होती है कि चारों दिशाओं में जो बारह सभा लगी, सारे जीवों को, सारे लोगों को ऐसे लगता है कि सिर्फ हमको ही देख रहे हैं। आजकल सबसे ज़्यादा दुख का कारण यही है कि किसी की अनदेखी कर देना। आप तो देखते भी नहीं हो, बोलते भी नहीं हो, आशीर्वाद भी नहीं देते हो। और इस पर अगर थोड़ा सा और हो गया ना कुछ, तो आप तो उनको ही उनको बस देते हो आशीर्वाद, उनसे ही बात करते हो। हाँ, जो पंचायत कमेटी होती है ना, उसमें भी कभी-कभी ऐसा बखेड़ा हो जाता है। क्यों? अगर इतनी गंभीरता हो कि भाई एक आदमी से बात कर ली तो बात तो वही तो करेंगे जो करने योग्य होगी, उचित होगी। अब बाकी सब जने उससे बात करके सुन लो, समझ लो, नहीं तो अकेले मंत्री से कैसे बात कर ली, प्रधान तो मैं हूं। तो इस टाइप का भी माहौल हो जाता है। तो इन सब झंझटों से बचने के लिए समवसरण में विराजी हुई प्रभु की मुद्रा चारों दिशाओं में होती हैं और चारों दिशाओं के जीव ये परिकल्पना करते रहते कि हमको ही बोल रहे हैं, हमको ही प्रवचन हो रहा है। कभी-कभी आप लोगों को भी लगता ना कि सारी बातें आज तो महाराज जी ने हमारे लिए कही हैं। किस किस को लगता है? अच्छा, किसी के मन में कोई प्रश्न हो, कोई झंझट हो तो उसको जरूर लगता है कि आज तो सारी बात मेरे को बोल। अच्छा, किसी को डाउट हो, जैसे अभी हाल उसको डांट पड़ी है और अब जो प्रवचन करेंगे और उसमें अगर कोई कहानी आ गई तो ये कहानी महाराज जी मेरे को देख देख के मुझे डांटते हुए ही बोल रहे हैं। और समस्या कभी अच्छा हुआ हो तो उसमें अच्छा जोड़ेगा कि आज मेरी प्रशंसा, ये कहानी भी मेरे को जोड़ के बोल रहे। तो ये रागी द्वेषी जीव हैं संसारी जन। अब इन सबों को उनको मोक्ष मार्ग पर लगाने का प्रभु जिनेश्वर का मंगल उपक्रम है, वो इच्छा से नहीं कर रहे हैं। आप अगर स्वयंभू स्तोत्र का पाठ किए हों तो पर प्रभु धर्मनाथ की स्तुति में श्लोक आता है, कौन सा? धर्मनाथ की स्तुति में मानुषीं प्रकृतिमभ्यतीतवान देवता सुपिच देवता यतः तेन नाथ परमासि देवता। ऐसे हैं आप, मनुष्य वाली प्रकृति वाले नहीं हैं, आप इच्छाओं वाले नहीं हैं, और आप देवता भी नहीं हैं क्योंकि देव पर्याय का आपका उदय नहीं है। आप तो वास्तव में देवाधिदेव हैं। हैं? भवि भागनी बची जोगे वसाए। यहां तक संघ कैसे आ गया? किसी ना किसी जीवों का कोई योग संयोग होगा, कोई लेना देना होगा। कभी हमने किसी को प्रदूषण में रखा होगा तो हमें उसका फल उदय में आ रहा होगा।
किन्हीं जीवों ने ज्यादा भक्ति की होगी तो उनके निमित्त से संघ का आगमन आ रहा होगा। जो भी है अपन लगा सकते हैं हिसाब किताब। तो भवि भागनी बची जोगे बसाए, भव्य जीवों के भाग्य से और उनकी मुद्रा चारों दिशाओं में कितनी सभा लगती है जी? बारह सभा है। बारह सभा के बीचों बीच प्रभु विराजे हैं और बारह सभाओं में बैठे हैं और चारों दिशाओं में चार मुख मुद्राएं हैं और सबके ऊपर आठ प्रातिहार्य सुशोभित दिख रहे हैं। कौन से हैं आठ प्रातिहार्य? सत प्रातिहारात्ति सय प्रपन्नो। कौन से हैं आठ प्रातिहार्य? दिव्य विटप पहुपन की वर्षा दुंदुविरासन। कैसे होती है सुंदर समोषण की शोभा। सोलापुर प्रवास था, एक मंदिर के दर्शन को गए तो देखा मूर्ति बड़ी सुंदर है, आसन वगैरह सब सुंदर है। हमने पूछा कि भगवान के छत्र चमर कहाँ गए? छत्र चमर नहीं थे, इतनी सुंदर मूर्ति हो छत्र चमर ना हो। तो हमने कहा छत्र चमर कहाँ गए? तो एक जन बोले कि छत्र चमर अध्यक्ष के घर पर रखे। <laughs> हमने कहा भगवान तो ये हैं, छत्र चमर तो इनके ऊपर होना चाहिए, अध्यक्ष के ऊपर थोड़ी लगना चाहिए। तो उन्होंने कहा ना महाराज जी, अध्यक्ष के ऊपर लगते नहीं हैं, लेकिन उनके घर पर रखे हैं। जब उनके ऊपर रखते नहीं तो घर पर क्यों रखे? यहाँ से मंदिर से चोरी हो जाते हैं बार बार। तो हमने उनको कहा कि चोरी भी हो जाते हैं तो सेफ्टी रखना चाहिए, या फिर जैसे आज तीज त्योहार आया, मुनिराज आए हैं, तो आज विशेष रूप से थोड़ी देर के लिए लगा लेना चाहिए। सुबह लगा लें और शाम होते होते भले उतार लें, कुछ ऐसी व्यवस्था रखें अगर किसी तरह का भय है तो। लेकिन ये आठ प्रातिहार्य तो होना चाहिए। तो छत्र चमर दिव्य विटप, दिव्य विटप, यहाँ जो रचना है वेदी पर काफी अच्छी है। वेदी पर पीछे पीछे एक वृक्ष बनाने की कोशिश की है कि वो हो गया दिव्य विटप, दिव्य तरु सुर पुष्प सुवृष्टि। फिर सुर होते हैं देवता लोग, दुंदुभी बाजे बजाते हुए हैं, और सुर पुष्प वृष्टि देवता लोग फूल बरसाते हैं। ऐसे यहाँ पर हैं फूल बरसाते हुए देवता। हम्म। तो उसने असली फूल ले रखे हैं कि पीले चावल ले रखे हैं? कुछ भी नहीं है, खाली हाथ। तो दिव्य तरु सुर पुष्प सुवृष्टि, दिव्य पुष्पों की वर्षा करते हैं वो। फिर कैसे हैं? दुंदुभी, दुंदुभी किसे बोलते हैं? नगाड़ा बजना, दुंदुभी, तुरही वगैरह बजना, खूब अच्छे साढ़े बारह हजार, साढ़े बारह करोड़ तरह के बाजे।
प्रभु रथ में हुए सवार, कितना अच्छा लगता है। तो कल भी खूब उत्साह हुआ, उल्लास हुआ। कल जो है पूरी कसर निकाल डाली लोगों ने। अब तुम कहो कि आज भी, तो आज कैसे हो सकता है? जो भी है रोज रोज होना चाहिए। दिव्य विटप पहुपन की वर्षा, दुंदुभी रासन योजन, दुंदुभी फिर कैसा आसन, आसन भी सुंदर होना चाहिए, है सिंहासन होना चाहिए। श्री जी को यूं लिया वेदी पर सीधा रख दिया, कहाँ है सिंहासन? उनका कमलासन कहाँ पर है? हम्म सुरपुष्प सुवृष्टि दुंदुभी, दुंदुभी के चिन्ह बनाना चाहिए, या घंटा लगाते दुंदुभी का प्रतीक है। मंदिर में आज टुन्न टुन्न करने वाली जो घंटी आती है वो भी दुंदुभी का प्रतीक है। अभी ठीक के टाइम पर जो टुन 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 हो रहा है तो वो भी दुंदुभी का प्रतीक है। और कई लोग जो है अपने हाथ से थाली बजाते हैं, ताली बजाते हैं, तो दुंदुभी आसन, सुंदर आसन, योजन घोषो, और उनकी दिव्य ध्वनि कहाँ तक जाती है? वो दिव्य ध्वनि का प्रतीक क्या बनाते हैं फिर? दुंदुभी का नगाड़ा प्रतीक बनाते हैं, या फिर दो प्रतीक बनाते हैं, एक तो नगाड़ा बनाते हैं और दूसरा तो रही बनाते हैं। तो दो में से एक प्रतीक तो हो गया दिव्य उसका प्रतीक दुंदुभी का, और एक प्रतीक हो गया दिव्य ध्वनि का, योजन घोषौ, एक योजन तक उनकी वाणी का घोष होता। फिर क्या आया? आतप वारण चामर युग में। आतप वारण का मतलब होता है छत्र, तीन छत्र, तीन छत्र माथे पे सोहे, सिर पर छोहे। तो तीन छत्र कैसे होते हैं? छत्रत्रयम तो विभाति शशांक कांता। कैसे होना चाहिए छत्र? शशांक की कांति के समान। कैसे होना चाहिए? एकदम गोल मटोल सुंदर, ऐसा शशांक कांत। और शशांक कांत का मतलब है कि वाइट, सफेद चांदी के। आप कितने भी अमीर हो, लेकिन सोने के छत्र लगाने का तो प्रावधान इस हिसाब से नहीं है। आपने लगाया है, भक्ति की है, अच्छी बात है, लेकिन कैसे आएंगे छत्र? श्वेत छत्र, श्वेतात पत्र वरदर्पण चामराणी, तो श्वेत होते हैं, चांदी के होना, यहां चांदी के हैं, हाँ, श्वेतात पत्र श्वेत होना चाहिए। और फिर ये जो भामंडल होता है ये निखालिस सोने का हो सकता है। क्यों? उसके लिए सूर्य की तरह चमकदार कहा है। सुंभत प्रभा वलय भूरी विभा विभूषते, लोकत्रय दितिमताम दिमाक्षिपंती रोदत दिवाकर निरंतर भूरी संख्या। आजकल लोग जो है दो प्रातिहारियों का तो प्रयोग करने लगे, करते क्या है, हो ना हो बोले भगवान के माथे पर छत्र लगाओ, सब जने ऐसे करो तो माथे पर छत्र लग गया। फिर चमर ढोराओ, कैसे करते हैं, ऐसे चमर ढोर गए। अरे असली चमर रख लो, कौन से अब इतना हो रहा खर्च, तो अब सब जना के पास चमर रख लो और सब जने अच्छे से चमर ही ढोरो, छोटे बड़े जैसे भी हो। अच्छा फिर दूसरे क्यों नहीं करते हैं, और प्रातिहारी भी लगाओ, वामंडल भी लगाओ, सिंहासन पर बिठाओ भगवान को। सिंहासन पर कैसे बिठाएंगे, तुरई भी बजाओ आप ऐसा। तो आठों प्रातिहारियों की संरचना करना चाहें तो इसको एक अच्छा रूप दे सकते हैं, और नहीं तो जितने में आनंद संतोष होता उतना भी ठीक है। तो क्या हो गया, छत्र, चंवर। चंवर कैसे होना चाहिए, श्वेत चंवर सुंदर, और चौसठ चमर ढोराएं। चमर कहाँ पर हैं जी? हाँ, तो कहीं कहीं लगे थे, कहीं कहीं चौसठ चमर भी लगाते हैं, हैं? तो चौसठ चमर सुंदर चांदी जैसे बालों वाला, ऐसे आजकल एक गुड़िया लगा देना, इसमें क्या मोती वगैरह लगा के लगाते हैं, तो इतना ऐसा भारी भरकम थोड़ी चमर से हवा होगी, हाँ, वो तो कुछ एकदम सुंदर। तो ये से चमर, छत्र, चमर, भामंडल, भामंडल, ये सब कितने हो गए? और क्या है, दिव्य तरु सुर पुष्प वृष्टि दुंदुभि रासन योजन घोषौ आतप वारण चामर युग में यस्य विभाति चा मंडल तेजा। ऐसे जिनके समोषण की अद्भुत महिमा है, वेदी पर विराजमान जिनेश्वर, समोषण में विराजमान भगवान हम सबका मंगल करें। जय बोलिए समोषण भगवान के समोषण की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री दिगंबर jain muni संघ प्रबंध समिति रजिस्टर्ड, पार्श्वनाथ भवन नाटाड़ियों का रास्ता, जयपुर थ्री, राजस्थान।